सो हेलो गाइस, मैं हूं आपका दोस्त अश्विन रावत और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel Ashwin tech mind. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किसी एग्जिस्टिंग टेबल में कैसे डेटा को अपडेट कर सकते हैं अपने सी शार्प प्रोग्राम की मदद से। सो बिना किसी बकवास के आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो गाइज अगर आपको पिछली वीडियो याद होगी तो उसमें मैंने आपको पांच स्टेप बताए थे डेटा को इंसर्ट करने के लिए टेबल में। तो उन पांच स्टेप को हमने लिखा था कमेंट के अंदर और उन पांच स्टेप को हमने इम्प्लीमेंट भी कर दिया था। तो आज की इस वीडियो में क्योंकि मैं आपको अपडेट करना सिखाने वाला हूं, तो उससे पहले मैं आपको दिखाऊंगा अपनी टेबल। तो ये गया मैं अपने माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल सर्वर में और ये रही वो टेबल जिसको हमने अपडेट करना है। तो पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अपडेट करने का क्या मतलब है। अपडेट करने का मतलब है कि किसी रो की किसी वैल्यू को चेंज कर देना on the basis of the value of other column. यानी कि इस जैसे कि आप इस टेबल में दे सक, देख सकते हैं, इसमें यहाँ पे दो कॉलम है, नेम और रोल नंबर। माना हम रोल नंबर की वैल्यू चेंज करना चाहते हैं, वो भी जो ये यहाँ पर सचिन है, तो ये सचिन है, इसका हम रोल नंबर चेंज करना चाहते हैं। तो फिलहाल इसका रोल नंबर आठ है, तो हम इसका रोल नंबर कैसे चेंज करेंगे? हम इसका रोल नंबर चेंज कर पाएंगे नेम कॉलम की वैल्यू के थ्रू। तो यहाँ पर जो जैसे इसकी वैल्यू है सचिन, तो हम सचिन की वैल्यू का इस्तेमाल करके हम रोल नंबर को चेंज कर सकते हैं, या फिर इसका वाइस वर्सा भी हम कर सकते हैं। माना हम इसका नाम चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें चाहिए होगा क्या, रोल नंबर। तो रोल नंबर के थ्रू हम इसका नाम चेंज कर सकते हैं और नाम के थ्रू हम इसका रोल नंबर चेंज कर सकते हैं। इसी प्रोसेस को हम करेंगे, कहते हैं अपडेट। तो इस टेबल को मैं हम अपडेट कैसे करेंगे? फिलहाल इसमें यहाँ पे आठ रिकॉर्ड है, तो यहाँ पर मैं जिस रिकॉर्ड को चेंज करने वाला हूँ वो है सचिन। तो सचिन का रोल नंबर है आठ। तो इस आठ रोल नंबर के हिसाब से हम मतलब आठ रोल नंबर के थ्रू हम इस वैल्यू को हम चेंज करने वाले हैं और फिर हम यहाँ पे वैल्यू रख देंगे, वो होगी रोहित। तो सचिन की जगह बस हमने यहाँ पे रोहित रखना है। ओके, इतना सा हमें काम करना है। तो मिनिमाइज़ कर लेता हूँ मैं इसको और जाता हूँ अपने visualstudio में, और यहाँ पर मैं आपको दोबारा से वही पांच स्टेप बताऊंगा। तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है फ्रेंड, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है इंसर्ट कमांड में और अपडेट कमांड में, स्टेप ज़्यादातर सेम है। तो पहला स्टेप जो है वो है क्रिएटिंग द एसक्यूएल स्ट्रिंग। तो बस इसमें भी हम पहले स्टेप में एसक्यूएल स्ट्रिंग बनाएंगे, लेकिन उस एसक्यूएल स्ट्रिंग की जो वैल्यू होगी वो अलग होगी। तो इस वैल्यू को मैं यहाँ से हटा देता हूँ। ये जो क्वेरी है इसकी जगह पे मुझे यहाँ पे अपडेट क्वेरी को डालना होगा। अब अपडेट क्वेरी क्या है इसको मैं आपको बाद में बता दूंगा, क्योंकि थोड़ा सा समझाने वाली चीज़ हो जाएगी। फिलहाल चलते हैं हम यहाँ पे अपने दूसरे स्टेप पे, जो कि है हमारा एसक्यूएल कमांड का ऑब्जेक्ट बनाना। तो एसक्यूएल कमांड का जब हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे वो एकदम पहली वाली वीडियो में जैसे बनाया था, दूसरी वाली वीडियो में जैसे बनाया था, वैसे ही हम इस तीसरी वाली वीडियो में हम बनाएंगे। तो सिंपली हमने एसक्यूएल कमांड का ऑब्जेक्ट बना लिया था, तो इसमें हमें ज़्यादा चेंज करने की ज़रूरत है नहीं, जो कि दो पैरामीटर लेता है। पहला लेता है अपना एसक्यूएल क्वेरी और दूसरा लेता है कनेक्शन, तो इसको हमें ज़्यादा देखने की ज़रूरत है नहीं। फिर हमने एसक्यूएल डेटा अडेप्टर का का ऑब्जेक्ट बनाना है, जो कि हमारा तीसरा स्टेप होगा। तो ये भी सिंपल है, हमने डेटा अडेप्टर का ऑप्शन सॉरी ऑब्जेक्ट बनाना है, तो ऑब्जेक्ट भी आसानी से बन जाएगा। अब चौथी चीज़ है, इसमें हमें चेंज करना होगा। चौथा जो हमारा स्टेप था वो था इंसर्ट कमांड, लेकिन अब की बार हम यूज़ कर रहे हैं अपडेट कमांड को। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कि हम अपडेट कमांड को यूज़ कर रहे हैं। तो चौथे स्टेप में आपको अपडेट कमांड का इस्तेमाल करना होगा। अब पांचवें स्टेप में आपको एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी को ऐसे ही रहने देना है। तो पांचवें स्टेप जो है एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी वाले फंक्शन को कॉल कराना। ओके, तो अब इनको वन बाय वन जानते हैं। तो पहला स्टेप है हमारा क्रिएटिंग द एसक्यूएल स्ट्रिंग। तो एसक्यूएल स्ट्रिंग क्या होगी ये मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूँ। इसके अंदर हम अपडेट वाली क्वेरी डालेंगे। तो सीधा हम क्वेरी पे जाते हैं। तो सिंटैक्स कुछ इस प्रकार है इसका, अपडेट टेबल का नाम, तो टेबल का नाम जो है वो है student, update student set name equal to, पहले मैं आपको एक बार अपनी क्वेरी लिख लेता हूँ, फिर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि इसका मतलब क्या है। ओके, नाम जैसे कि मैं यहाँ पे रखना चाहता हूँ रोहित रख लेंगे वहाँ पे, और सेट नेम ये, और where roll number equal to eight. चिंता मत कीजिए, मैं आपको पूरी क्वेरी समझाने वाला हूँ अभी। तो अपडेट स्टूडेंट का क्या मतलब है? अपडेट स्टूडेंट का मतलब है कि हम टेबल, कौन सी टेबल में हम अपडेट ऑपरेशन जो है वो परफॉर्म करना चाहते हैं। तो सिंटैक्स कुछ इस प्रकार है कि पहले आपको अपडेट लिखना पड़ता है और फिर आपको स्टूडेंट की टेबल का जो सॉरी जो टेबल होती है आपकी उसका नाम लिखना पड़ता है। तो यहाँ पर मेरे जो टेबल का नाम है वो स्टूडेंट है। तो यहाँ पे फिर मैंने लिखा set name equal to Rohit. तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है set name equal to Rohit. जैसे कि आपको पता ही है कि जब हम स्ट्रिंग पास करते हैं तो उसको हम कुछ इस तरीके से लिखते हैं कि पहले आपको सिंगल कोट लगाने होते हैं, फिर आपको डबल कोट लगाने होते हैं, फिर आपको उसके अंदर प्लस प्लस का इस्तेमाल करना पड़ता है और फिर आपको दोबारा डबल कोट लगा के अपनी स्ट्रिंग को उसके अंदर पास करना होता है। ठीक है, तो एसक्यूएल में जब भी हम स्ट्रिंग बनाएंगे तो हम कुछ इसी तरीके से बनाएंगे। ओके, तो set name equal to Rohit where roll number equal to eight, यानी कि जहां पर रोल नंबर आठ है वहां पर नेम को सेट कर दो रोहित के लिए। ओके, तो वहां पर जो नेम की वैल्यू हो जाएगी वहां पे रोहित हो जाएगी जहां पर रोल नंबर आपका आठ होगा। ओके, तो मैं आपको दोबारा टेबल में जाके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर जो हमारा रोल नंबर है वो आठ है, इसकी वैल्यू फिलहाल सचिन है। जब हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो आ, मैं आपको इसकी प्रोग्राम की बात कर रहा हूँ, आप ये मत समझना कि मैं आ, इसको एग्जीक्यूट करूँगा। यहाँ पे जो मेरा कर्सर है, तो जब हम इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट एग्जीक्यूट करेंगे तो तब ये क्वेरी रन होगी और तब जो रोल नंबर आठ है उसकी वैल्यू हो जाएगी आठ और उसका जो नेम होगा वो हो जाएगा रोहित। ओके, फिर हमने यहाँ पर एसक्यूएल कमांड बनाई, ये भी सिंपल, बाकी सब कुछ एकदम सेम है। यहाँ पर आपको इंसर्ट कमांड की जगह यहाँ पे अपडेट कमांड का इस्तेमाल करना होगा, जो कि हमारा फोर्थ स्टेप में मैं बता चुका हूँ। तो बस यहाँ पे मैंने बस लिख दिया है अपडेट कमांड, बाकी सब कुछ एकदम वैसे ही रहेगा गाइस। एक बार मैं खुद पर्सनली रीचेक कर लेता हूँ इसको। क्वेरी हमने सबसे पहले लिखी, फिर हमने एसक्यूएल कमांड को ऑब्जेक्ट बनाया, फिर डेटा एडेप्टर का हमने ऑब्जेक्ट बनाया। ओके, फिर वहाँ से हमने इसको अपडेट कमांड को कॉल कराया, फिर एसक्यूएल कमांड उसको में होल्ड किया और फिर हमने एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी को कॉल कर दिया। ओके, तो सिंपली अब इसको रन कर लेते हैं। तो स्टार्ट पे मैंने यहाँ पे क्लिक कर लिया है और ये एग्जीक्यूट होना स्टार्ट हो चुका है। थोड़ा सा टाइम ले सकता है गाइज, क्योंकि डिपेंडिंग ऑन योर रैम, क्योंकि मैंने अभी दोनों खोल रखे हैं, माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल सर्वर भी और visualstudio भी। तो फाइनली ये फ्रेम हमारे सामने आ चुका है। तो जैसे मैं कनेक्ट पे क्लिक करूँगा तो हमारा जो डेटा है वो अपडेट हो जाएगा। ओके, तो इसको मैं मिनिमाइज़ कर लेता हूँ और दोबारा जाता हूँ अपने एसक्यूएल सर्वर में और इस क्वेरी को मैं रन करता हूँ, जो कि है सिलेक्ट एवरीथिंग फ्रॉम स्टूडेंट। इसका मतलब है कि मुझे डेटा रिट्राइव करना है स्टूडेंट टेबल का। एग्जीक्यूट करते हैं और जैसे कि अब आप देख सकते हैं कि जो रोल नंबर आठ है उसकी वैल्यू तो आठ ही है, लेकिन उसके जो नाम है वो रोहित हो चुका है। ओके, तो एक और बार चेंज करके देखते हैं। यहाँ पर जो रोल नंबर पाँच है हमारे पास वो राकेश है। तो माना है जो रोल नंबर पाँच है वो हम असाइन करेंगे किसी दूसरे व्यक्ति को, यानी कि राकेश की जगह हम कोई दूसरे व्यक्ति का नाम यहाँ पे लिखेंगे। तो मोहिनी का मैं यहाँ पे नाम लिख लेता हूँ, तो इसको मिनिमाइज़ कर लेते हैं और इसको मैं टर्मिनेट कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं रोहित की जगह पे डालूंगा मोहिनी। ओके, तो यहाँ पर मैंने डाल दिया मोहिनी और रोल नंबर की वैल्यू मैं यहाँ पे डालूंगा पाँच। तो अब इसका मतलब क्या हो गया कि set name equal to Mohini where roll number equal to five, यानी कि जहाँ पर रोल नंबर पाँच है वहाँ पर जो नेम कॉलम है उसकी वैल्यू कर दो आप मोहिनी। ओके, तो ये इस क्वेरी का मतलब है। दोबारा इसको स्टार्ट करते हैं। इस प्रोग्राम को मैं एग्जीक्यूट कर एग्जीक्यूट कर रहा हूँ इस समय। अब ये रन हो चुका है, बिल्ड सक्सीड यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है। तो दोबारा मैं कनेक्ट बटन पे क्लिक करूँगा तो फिर यही सब जो कोड मैंने लिखा हुआ है ये एग्जीक्यूट होगा। और उसके बाद मुझे अपने जाना है एसक्यूएल सर्वर में, और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि फाइव पेज में राकेश है, तो जैसे मैं इसको एग्जीक्यूट करूँगा तो वहाँ पे वैल्यू हो जाएगी मोहिनी। ओके, तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि जब रोल नंबर फाइव है उसके नेम कॉलम की वैल्यू हो चुकी है मोहिनी। ओके, तो ये मैंने आपको सिंपल से बता दिया कि अपडेट कैसे करेंगे अपने visualstudio में सी शार्प प्रोग्राम बना करके। तो इन पांच स्टेप को आपको फॉलो करना है। सबसे पहले एसक्यूएल स्ट्रिंग बनानी है जो कि अपडेट कमांड को अपने अंदर होल्ड करेगी, अपडेट क्वेरी को अपने अंदर होल्ड करेगी। फिर आपको सिंपली एसक्यूएल कमांड का ऑब्जेक्ट बनाना है, फिर एसक्यूएल डेटा एडेप्टर का आपको ऑब्जेक्ट बनाना है, फिर आपको अपडेट कमांड को यूज़ करना है और फिर आपको एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी वाला जो मेथड है उसको कॉल करा लेना है। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें आप ज़्यादा समझाने की ज़रूरत है, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट आ रहा है तो आप कमेंट में बेझिझक मेरे से पूछिए और मैं हर समय की तरह आपका जवाब दूंगा, फिर चाहे आप का क्वेश्चन किस प्रकार का भी हो। ओके, तो आने वाली वीडियोस में हम देखेंगे कि अभी सिलेक्ट कैसे करना है डे, डेटा को, यानी कि अगर आपकी कोई टेबल है तो आप अपने सी शार्प प्रोग्राम में उनको ग्रिड व्यू में कैसे दिखा सकते हैं, ये भी हम आने वाली वीडियो में जानेंगे। और कैसे डिलीट करेंगे किसी रिकॉर्ड को वो भी हम आने वाली वीडियोस में जानेंगे। ओके, तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.